Hello and good morning everyone. My name is Yubal Vijay Mesharen, Lecturer in Mechanical Engineering Department from NID Paradevich Nakhpur. मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ Lecture No. 5 में जाजन पढ़ने वाले हैं Plasma Arc Machining के बारे में तो दिना टाम गवाए, चलिए शूरू करते हैं ये रहे आपके डिपार्टमन के विजन और मिशन Please pause the video and read it I hope आप साभी में इसे डिपार्ट कर लिए होगा So, summary of ways हमने पिछले एकर ने पढ़ा ECM process के बारे में और आज हम पढ़ने वाले हैं Plasma Arc Machining के बारे में और यहरे हैं आपके program outcomes ठीक है? तो हम शुरू करते हैं Plasma Arc Machining अब इसका नाम Plasma ही क्यों पढ़ा सबसे तरह हम यह देख लेते हैं कि इसका नाम Plasma ही क्यों पढ़ा तो यहाँ पर यह जो Plasma है इसका मतलब क्या होता है? सबसे तरह हम यह देखते हैं तो देखें, आप लोगों को पता है कि जब भी हम Solid को Heat करते हैं कोई भी Solid Material को अपन Heat करते हैं उसके Melting Point तब तो क्या होता है, वो Liquid में Convert होता है पिर आप अगर Liquid को Heat करते हैं तो वो पाई में Convert होता है वो Gas में Convert होता है ठीक है? अगर हम उस Gas को या फिर उस Air को 2000 degree से उपर Heat करते हैं, तो उसके Atoms जो है, वो क्या होते हैं? अलग-अलग 3 ions में Convert होता है एक Positive Ion, एक Negative Ion और एक Neutral Ion ठीक है? अगर हम उसको और उसको गरम करते हैं, उसको Heat करते हैं उसका Temperation और बलाते हैं 3000 degree Celsius के भी उपर कर देते हैं तो जो Neutral Ion है, वो खतम होता है तो उसमें सिरी Positive और Negative Ion बच जाता है ठीक है? यह होता है क्या? Ionized Ions इनी Ionized Gas को क्या बोला जाता है Plasma तो हम लोग इस Technique का उसको करेंगे इसलिए इसको कहा जाता है Plasma Arc Machining Process I hope सभी को इसके बाहर पीछे की पूरी कहानी, राम कहानी सब समझ भागा जोली है ना? तो चलिए आगे बढ़ते है तो क्या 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 चाहिए Plasma Arc Machining करने के लिए सबसे पहले हमें लगेगी Plasma Gun जिसमें समें हम लोग Plasma को ओवर करेंगे उसके बाद आपको लगेगा Power Supply तो कि पॉलिए इनी टेर्मिल आपको लगाना पड़ेगा Electric Service Supply करना है लिए उसके बाद आपको लगेगा Tooling Mechanism ठीक है और लगेगा WorkPiece तो चलिए डाइग्राम के दुए आपके सब्सें देता हूँ उस डाइग्राम को आप लोग अपने जहर में डाल दूजिए ठीक है सबसे पहले तो यह जो है यह है आपका Tungsten Electrod यह क्या है Tungsten Electrod ठीक है इसको मैंने क्या कर लिया इसको Connect किया किसके सब Connect किया DC Power Supply के साथ तो Negative Terminal जो रहेगा यह Negative Terminal किसके सब Connected है Tungsten Electro साथ Connected है Negative Terminal है इसको इसको क्या बोलेंगे Cathode आपको जितने भी तोसर्ट पढ़ा है इसमें क्या है Tool जो हो हमारा Tool वो Tool किसके Negative Terminal के साथ में Connected रहेगा और वर्टीट हमारा किसके सब Connected रहेगा तो यह क्या वर्ट कर रहे है अपना As a Anode ठीक है इसको हम जो किसके साथ Connect कर रहे है Nozzle के साथ यह Nozzle किसकी बनी होती है Copper की तो यह वर्ट करता है As a Anode ठीक है अब दूसरी बात हम लोग उसमें Gas का Supply करते है तो इस Gas में आपने कोई भी Gas Supply कर सकते हो आप Mixture में Supply कर सकते हो Aragon Plus Neon ठीक है Million Plus Aragon Hydrogen Plus Aragon Generally Negative Process के लिए Hydrogen Plus Aragon इस Gas का हम लोग यूज करते है ठीक है Next यहाँ पर देखिए आपको Water Cooled Nozzle दिख रहा है ठीक है यह Cooling Mechanism के लिए यूज करेंगे क्यूज करेंगे आपने इसको क्योंकि यहाँ पर जो है बहुत ज़्यादा heat प्रेज होने वाली है अब उस heat को अपने को कुछ तो कम करना पड़ेगा वर्ना अपना Mechanism भी ज़ए सकता है यहाँ यहाँ पर क्या करते है Water Cooled Nozzle लागा देखिए ठीक है अब देखिए इसका Working यह Working किसमे कासे करेगा जैसे ही हम जो Power Supply On करते है तो Power Supply On करने के बाद क्या होता है यह Tungster Electrode है ठीक है यह जो Negative Terminal से लगा हुआ है इसमें से क्या होगा यह शूरू होगा और हम यहाँ से क्या करेंगे ग्राइस को Supply करेंगे ग्राइस को Continuous तो Supply करेंगे अब जब हम ग्राइस को Supply कर रहे है तो क्या हो रहा है यह जो Electrode है यहां से Positive Terminal और वर्पीस से Electrode से Negative Terminal और वर्पीस से क्या Positive Terminal यह क्या हो रहा है इस ग्राइस के साथ स्ट्राइट कर रहे है जिसके वज़े से क्या हो रहा है Convert हो रहा है Plasma में इसमें Convert हो रहा है Plasma में और यह plasma हम use करते हैं for the metal removing of workpiece, मतलब workpiece का जो metal है, उसको remove करने के लिए हम लोग इस plasma का use करेंगे, जहाँ जहाँ से अपने metal को remove कर रहे हैं, वहाँ वहाँ हम क्या करेंगे, इसको run करते जाएंगे, ठीक है, अब आपको तो पता ही है, जैसे ही नेगरी तर्मिल वह पॉसिल टर्मिल एक जगा पर जूर वहाँ से क्या निकलती है, चिंगारी निकलती है, एक आर्क निकलता है, हैना, तो इसी आर्क के वाँचे से क्या होगा, आपका metal remove होगा with the help of plasma, I hope सब्सक्राइब को इसकी वर्किन समझ में आगे होगी, नोस में वह ने इसको पुरा detail में दोज दिया है, आपको तो पेंशन लेने के कोई भी जरुवत नहीं है, ओके, देखें इंदस्ट्री में, plasma arc machine किस प्रका से होती है, यहाँ पर देखें एक plasma arc है, जो work कर रही है, एक गर्म होती है, plasma gun बोलते हैं हम जिसको, उसी इनके अंदर ये साड़ा mechanism क्रीट होता है, ठीक है, तो इस प्रका से यह पर ये work करती है, ठीक है, चलिए आगे बरते है, तो advantages, advantages क्या क्या है, hard as well as little material can also be machine, hard material, little material, सबको हम machine कर सकते है, ठीक है, फास्टर टोड़क्शन रेखें इसका अला, जल्ली जल्ली काम करता है, छोटी छोटी चोटी ये cavity है, छोटी चोटी चोटी ये बड़्डे है, उसमें भी आराम से ये machine कर सकते है, उसकी इनके पर अच्छी होती है, ठीक है, it can be used for rub turning, for very hard material, ठीक है, it is also used in a machine, used for repair jet, engine waves, तो jet पे जो engine waves होते है, उसको हम लोग आराम से इसके machining करने के लिए आराम से हम उसको use कर सकते है, इस advantage देखते है, ठीक है, इस advantage क्या है इसका, कि plasma arc machining करना है या थोड़ाशा costly है, क्योंकि इतना बड setup लागाना कम बात नहीं है, तो costly होता है, ठीक है, आभी यहाँ पर कह रहा है, प्लास मास्क के वज़े से क्या हो रहा है, आप, आप machining कर पा रहे हो, तो कुछ तो चंजिस होंगे, आपका जो workplace है, इसके metallurgical things में, कुछ तो चंजिस होगे, है ना, तो यह भी इसका decent advantage होता है तो consumption of inert gas भी बहुत जाता है, inner gas का हम बहुत जाता है, इसमें यूज़ कर रहे है, और क्या आरहा है, बहुत जाता है, इसमें fumes निकलते हैं, वो सरह इसमें scale and sludge formation होता है, जिसके जिसे हम को क्या करता है, एक proper shielding की बहुत जाता होती है, अदर्वास क्या होता है, आपके human health क उपर इसका effect पढ़ सकता है, ओके, application देख लेते हैं, कहा था हम इसको करते हैं, तो milling, जो mean होते हैं, ठीक है, उसमें हम लोग इसको करते हैं, nuclear submarine pipes में इसको करते हैं, welding of rocket motor cases, stainless steel tubes, profile cutting, इन सब में हम लोग क्या करते हैं, plasma arc machining को use करते हैं, ठीक है, तो आज हमने क्या पढ़ा, आज हमने, plasma arc machining के बारें पढ़ा, उसको describe करता है, उसका working advantage, disadvantage, इसका application, इन सब को हम लोग यहां पर describe करता है, और यह रहे हैं, आपके program outcomes, जो कि अच्छी होने वाले, ठीक है, question किस पका से पूछागा आपको MSVT, आपको question कर सकता है, कि describe the working principle of plasma arc machining process, और इसका advantage, disadvantage, application पढ़ मिलके है, lecture में, abrasive rate machining process के साथ, तब कर के लिए keep learning, happy learning, bye bye